नमस्कार आप देख रहे हैं अबी स्टार न्यूज और मैं हूँ आपके साथ पल्लवी थिवारे कोरोना के मामलों में महराष्ट और केरल सहित साथ राज्यों में बढ़ोतरी दर्श की जा रहे हैं एक बार फिर कोरोना वापसी की ओर है आपको बता दें कि महराष्ट और केरल में कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी होने से चिंता और जादा बढ़ गई है इसके साथ ही भारत के कई और राजियों में भी कोरोना के मामले लगातार बढ़ते नजरा रहे हैं लखनों से मारे समवादा था अनुप जी अनुप जी के ममनों में लगातार बड़ोत्री होती दिखाई दे रही क्या एक बार कोरोना फिर से वापसी की ओर है इसे पंजाब चर्थिस गर मद्यपेदेश है आपका जनुका स्वीर है तो इन सब जगों में क्रोने लगादार दिधि पाई गई है ये उसी लिए यूपि में भी खास इसके लिए इनतियाम एलर्ट जारी कर दिये गई है ची बिलकुल यूपि में भी प्ली कोनी कर दिएगे हैं साथी सा अणूब जी महाराष्ट whameg abundant ने आज बैठक बुलाई है वो बैठक में क्या कुछ गाइडलाइन्स जारी कर सकते हैं या ऐसे कहा जाए कि लॉकडाउन लगा दिया जा सकता है कि महाराज सियम डॉक ठाकरे ने कल भी बिल्कुछ साफ बात कही थी कि अगर लॉकडाउन इसे बचना है तो आप मास्क लगाइए और सोचल डिस्टेंसिंग के पालंग कीजिए क्योंकि वहां पर अभी एक व्याइपी शादी जो कल हुई उस पर भी आपत्ती हो गई है जो क कि अगर आपको लॉकडाउन से बचना है तो आप मास्क लगाएं सोचल डिस्टेंसिंग का पालंग करें तो बेशक वहां पे कुछ साहरों में लॉकडाउन लग सकता है जी बिल्कुल महराश्टर के साथ साथ कई राजियों में कोरोना फिर से जोर पकड़ रहा है जी बहुत बड़ी चुनोती होगी सरकार के लिए चाहिए कोई भी राज्यों उन राज्यों के सरकारों के बहुत बड़ी चुनोती होगी खासका यूपी के लिए क्योंकि यूपी में पंचार चुनो भी आ रहे हैं फिर हो ली है और दूसरे तेवार आ रहे हैं तो उसमें हमे चुक्ति है यहां पर यूपी में भी फिलाल कम है यहां पर सबसे ज्यादा यहां वैक्सिनेशन भी हुआ है बारा लाग अटबता जागे आसपार टेक्सिनेटर यहां हो चुता है लेकिन फिर भी चुनोती है क्योंकि दूसे राज्जों से यूपी का सीधा संपर्ग है चाह हुआ हो चाहे ट्रेन के बादेंस हो यहां पर डायरेक्स संपर्ग मिलता है इसलिए बहुत बड़ी चुता चुनोती है यहां पर आप कैसे दूसे राज्जों से अपने जहां कोरोना बढ़ रहें उनसे अपने राज्जों को बचा सकते हैं जी आनूप जी जैसा कि हम अच्छी तरह नहीं देखाया उसका उसके उपर साइड एफेक्ट देखा गया है इसमें दो बाते हैं पहली बात यह है कि वैक्सीन तो बिल्कुल कारगार है कारगाना होती तो डॉक्टर जो इतने सब लगा रहें क्यों लगारें वैक्सीन बिल्कुल हमें इमेरीकिन लगते हैं पहले डोज जब लगता है उसके बाद भी हमें कोरोना से बचना पड़ेगा उसके बाद भी हमें कोरोना से बिल्कुल बचाव करके ही चलना जब तक कि आपको डूसी डोस ना लग जा है हमाले हैं क्या एक डोस लग गई उसके बाद भी हम लापारवा बन जाते हैं और उसी बिना मास्के लज़ने लग जाते हैं यह का लने कि लोग वैक्सीन आ गई है इसको लेकर लोग अब सतर्क हो गई है कि अब गाइडलाइन का पालन ना भी करें तो कोरोना वापस नहीं है क्यों से कॉरोना ने रफतार पकड़ ली बिल्फोर यही दिक्क्त है कि लोगों के मन से क्रोणा का भाए निकल गया है कि वैक्सीन आगे आब हमें क्या मास्क लागाना क्या सोचल डिश्टेंजिश करना पस्य ही दिमाग में जो बात है कि यही चीज गलद सरकार बाब पर कि आप इससे एक डोज लगने बाद भी आपको पूरी तरह से सतर के रहना ही रहना जी था WITH इस वालना ने फिर से रफ्तार पकर है तो क्या ही कहा जा सकता है कि पिछली बार की होली की तरह जिस तरह पिछली बार होली में भंग पड़ गया था को लेकर इस तरह की होली भी वैसी जाने वाली है कि आप इसी दुबारा आए लेकिन हाँ बेशक हम अगर लापार बहा बने रहेंगे तो वो दिन फीस दूर नहीं कि हम दुबारा में लॉक्डाउं में जाना पड़े लेकिन हाँ यूपी सरकार एलर्ट है होली के मते देंजर सब को बोल दिया गया है बाकादा एलर्ट कल भी चिला दिकारी यहां डीम ने लख्रू में भी बाकादा एंगों ने बैठा के लिए सब्की कि आप यहां पर होली हो या कोई भी बड़ा सम्मेलन हो रहा है उसको पूरी तरह सोचल डिस्टेंसिंग और कोरोना की गाइडलाइंस का पालन करते विए ही आप वो सम्मेलन करें लेकिन जो दूसरे राज़ है उनसे डाच संपर्क हमारा है यहां पर बाकारा बोल दिया गया यूपी के लिएski करें, उनके टेसिंग करें, उनको बाकारा आप उनका ठ olduğसले हैं उसक." जारी कर दिया गया है कि अगर आप किसी दूसरे राजियों से आ रहे हैं तो आपकी कोरोना जारी किया गया था लेकिन फिर बीच में बिल्कु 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 यहां पे बिल्कुल साब दिशान निदेश देदी हैं आज भी मुख्यमंती ने सब्सक्राइब मीटिंग की सब्सक्राइब कि जब भी कोई ट्रेनिया रेल हवाई वाजयाता से इन पांचे राज महारास्त हैं मदपिरेश चतीजियार है जमू कश्मीर यहां से कोई आ रहा है तो पूरी तरह उसको सेल्फ कॉरेंटाइन रहना ही रहना है यहां पर और साथ में उसकी कोरोना टेस्ट पर पर जाती है इस तरह से पंचाइट चुनाओं बहुत नजदीक है तो कोरोना का पंचाइट चुनाओं पर क्या कुछ आसर पड़ सकता है कि देखिए पहले तो यह माना जाता रहा कि शहरों में ज्यादा है कोरोना गावं में नहीं है लेकिन अब कैसे जैसे समय बीता ग्रामी छेतों में भी कोरोना ने पैर अपने पसा रहे तो बेशक पंचाइट चुनाओं है ग्रामील जंता है थोड़ा सा लापरवा हो जाती कि पंचाइट चुनाओं में भी देखने वाला है कि कोरोना की गैडलाईन का पालन कैसे गट आपते हूरे ही करोना की गैडलाईन सुनाओं है कर साथ अब दो साथ शिवरात्तरी भी आ Ages Henderson में लोग कैई लोग कावर लेकर जाते हैं लाखों श्रद्धालु जाते हैं कावर लेकर तो उस पर भी कुछ असर दिखाई देगा कि इस कावर जो कावरियां हैं उनके उपर योगी सरकार हमेशा से में रहती है सब जानते हैं तो बेशक उनको भी इस बार की अध्य बताया जा रहा है कि कावर आप तर पिछली बार तो रूप गे थी पिछले साल व करते मामलों में क्या कुछ अधिसान देश में यह बताया गया है कि आप जितने भी या नमारे मात्यम से या प्लेन से आ रहे हैं उनकी पूरी तरह से आप ट्रेसिंग करें ट्रेस्टिंग करें जो पहाँ से पांच छे राज हैं मत्यकर देश तो गया पंजाब बोगया शक पूरी पूरी आप जारी होगे दूसी चीज जो पुलाने पूरबारा पौलिस वार तैनात किया जा रहे हैं महां पूरा जमाने रहें जोड़ाने दत्रन है उनको दुबार आंच किया जाला कि नव वहां पर सगवना दिल से आन गता गड़ा तेंगर ट्रीजटर नरब आ नरा किया जा रहा तो מאוד में अधेर ल्सन से कर दिया जा रहा है कि दराब पर वाई पिल्कुल नहीं सोचल डिस्टेंसिंग और मास्का प्रियोग हर हाल में हर वेक्टिव को करना है कई राजियों में कोरोना के बढ़ते मामलों के लिए कर कई राजियों में सीमा पर भी अलर्ट जारी कर दिया गया है जैसे कि पिशली बार फरवरी मर्च में सीमाय बंद थी उसके बाद सीमाय अल्लॉक के बाद खुलने लगी थी लेकिन फिर आप कोरोना के बढ़ते मामले को ले कर कई राजियों के सीमाओं पर भी अलर्ट जारी कर दिया गया है बिल्कु बिल्कु सबसे पहला यही एक काम सरकार करती है कि अगर किसी राज्य में उसे पड़ोसी सटेवे राज्यों में कोई पुरोना की संक्वर्ण फैलता है तो दूसरा राज्य जिसकी सीमा लगी होती है वहाँ पे एलर्ट जारी कर देता है वहाँ पे जो आवागमन हो पर बाकारा टेस्टिंग बढ़ा दी के ती यह लोग दिया गए लेकिन अभी आपने बताया कि सभी राज्यों में सीमा पर अलर्ट जारी कर दी जाते कि अगर इनसान आएगा और संक्रमित हैं तो दूसरों से संपर्क में आने से यहां पर भी लोग संक्रमित हो जाएंगे तो क्या सीमो पर अलर्ट जारी करने के साथ-साथ दिशान इरदेशों को पालन करने के साथ-साथ क्या हम यह मान सकते हैं कि लॉग डाउन की और एक बार फिर से बढ़ रहा है कि लॉग डाउन हां जिन राज्यों में लॉग डाउन संक्रमित जादा बढ़ गए जैसे महरास्ट हैं तो महरास्ट में दो तीन जो शहर उसमें लॉग डाउन लगेगा इसीम ने इसकी संकेत भी दिये लेकिन हाँ अबी चुकि यूपी है यूपी में से संभावना नहीं लेकिन जिन राज्यों बढ़ रहा है क्योंकि कोई राजिय वहाँ हाँ ूर्स को बताई कि किन-किन राज्यों में ऐसी संभावना है कि आने वाले दो-तीन दिनों में लॉक्डाउन लग सकता है, तो महाराष्ट हो गया और किन राज्यों में ऐसी संभावना है? जहां पर बताया गया कि हाँ यहां पर साथ दिन का लॉक्डाउन लगाए जा सकता है, फिलाल इनी महाराष्ट की बाते और दूसे राज्यों अभी यह देखा जा रहा है, वेटन वाच की स्थिति है, यागर संकोर बढ़ता है, थो बिल्कुल वहाँ भी लॉक्डाउन लॉक गुजरात जैसे राज्यों से अगर कोई इनसान आ रहा है तो उसकी कोरोना जाश की जाएगी साथी साथ और भी खास इंतजाम हवाय अड़े पर किये गए है, अपने गुजरात की बात के गुजरात में निकाय चुनाव हुए है, इसके परड़नाम आज आई है, वो सरकार चुनाव पे तो कोई ध्यान देती नहीं, चुनाव हो गए, लेकिन वहाँ पे सोसल डिस्टेर्सिंग कैसे पालंग कराना, इसका कोई सरकार वहाँ ध्यान नहीं देती, उसका खाल लिए ये काम रहता है कि हाँ चुनाव हो जाए, जिसकी वज़े से कोरोना संक्रण आप द सरकार अपने चुनाव तो करवा लेकिन हाँ, ये भी देखा गया कि गाइडलाइन का पालंग किया है, मेरे एकाल से नहीं होता है, अनुप जी जैसा आपकी अभी आपने बताया कि गुजराद में निकाय चुनाव होए थे, साथ ही अभी पंजाब में भी चुनाव होए थ ये बाकादा लिए ज़सान निदेश जारी हो जाते हैं, यहां गयार्याइन से पालंग करना, लेकिन जमीनी इस तरफ पर गयार्याइन का पालंग करता हुए कोई नहीं दिखाई देता है, इसी तरह का आप से एक न लगा लिए, दो नहीं लगा दिया बस इसके लाब़ा क जर्वेत state ऑफारस्वें ईयिए एक चोनात टॉल याट उल जया जाती ही जैना की जम्रित पे दिखाई देखनेकरण है बिलकुल अनुची जब तक लोग गायिड लाइन्स का पालần Nई करेंगे मास्क नहीं लगाएंगे सोशन्ड डिस्टनसिग का पालần नहीं करेंग जब तक करोना नहीं जाने वाला कि लोगों करोना वैक्सीन के लुग संद जरागा राषत मिल गए और बढ़ रहा है अब देखना ये होगा कि कोरोना के मामलों में कितनी कमी आती है और सरकार क्या दिशा निर्देश जारी करती है बहुत बहुत धन्यवाद अनूप जी आम आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी साजा करने के लिए इसे के साथ अबे के लिए इतना ही फिलाल देखते रही है अबी स्टान नियूस नमस्कार